Welcome back my channel kids and world mommies. तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपका बच्चा सो रहा है, थोड़ी सी आहट होती है या कुछ चीज गिर जाता है, उसकी आवाज से वो एकदम उठ जाता है, तो बच्चे ऐसे क्यों उठते हैं, इसके मैं आपको कारण बताऊँगी। ऐसे मैं कई आपको टिप्स या ट्रिक्स बताऊँगी कि बच्चों को आप कंटिन्यू आराम की नींद कैसे सुलाएँ। सबसे पहले मैं आपसे बात करूँगी कि आपको लगता है कि जैसे बच्चा जैसे सोया है आराम से तो वो ऐसे कर रहा है, ऐसे कर रहा है, तो आपको लग रहा वो उठने वाला है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट जैसे वो उठने वाला है तो आप ऐसे करिए। देखिए जैसे ये बेबी है तो आप ऐसे करिए, ऐसे माथे में और उसके ये चेस्ट में ऐसे धीरे धीरे आराम से करिए, आराम आराम से। ये ऐसे भी बच्चा क्या करेगा ना, जल्दी से सो जाता है। या आप ऐसे कर सकते हैं, ऐसे करके भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे करिए, या पीछे साइड बैक में भी ऐसे कर सकते हैं। इससे भी बच्चा ना बहुत जल्दी और आराम से सोता है और उसको कंफर्ट लगता है। और कई बच्चे क्या होते हैं ना, जैसे कभी हाथ वाथ कहीं पर दबा हुआ है, ऐसे कहीं पर हाथ दब रखा है, ऐसे दबा हुआ है, तो आप उसको तुरंत हटा करके वैसे ही उसको अच्छी पोजीशन, जैसे भी आपके बच्चे को कंफर्टेबल लग रहा है, आप यह ऐसे सुला दीजिए आराम से, और ऐसे ऐसे थपकी दीजिए बच्चे को। तो बच्चे क्या करेगा ना, बीच में से नहीं उठेगा और वो तुरंत सोने की कोशिश करेगा। और आप ध्यान देना कि धीरे धीरे या पांच मिनट या दस मिनट उससे भी पहले बच्चा दोबारा से सो जाएगा और वो बीच में से नहीं उठेगा। अगर बच्चा बीच में से नहीं उठेगा तो वो क्या होगा, बच्चे को इरिटेशन भी नहीं होगी और बच्चा चिड़चिड़ा नहीं होगा। और बच्चे को अगर आप ऐसे सुलाएंगे तो उसको क्या होगा, पूरी नींद मिलेगी। सेकंड है, अगर बच्चे कई बार रात को उठ करके रोने लगते हैं, देखिए रात को उठ करके जो रोते हैं बच्चे वो अचानक से उठते हैं, क्योंकि ऐसा उनको एहसास होना चाहिए कि आप भी उनके साथ सोए हुए हैं। बच्चा अगर जैसे मेरा बेटा काविश भी जब कभी अचानक से ऐसे उठता था तो फिर इधर उधर देखता था, अगर मैं उसको दिख गई वहां पे बगल में सोई हूं, अगर मैं उसको दिख गई तो वो दोबारा से सो जाता था। अगर मैं उसको नहीं दिखी तो वो चिल्ला चिल्ला करके रोने लगता था। तो मैं आपको ये बताऊंगी कि आप बच्चे को हमेशा अपने पास ऐसे चिपका करके आराम से सुलाइए, उसको एहसास दिलाइए कि हाँ मैं यहीं पर हूँ और मैं आपके साथ सोई हूँ। क्योंकि बच्चा जो है अपनी मम्मी को नहीं देखता है तो वो जोर जोर से रोने लगता है या उसको एक अंदर से डर लगता है कि मेरे साथ कोई नहीं है इस टाइम पे। तो आप क्या करिए, उसके साथ आराम से उसको एहसास दिला करके सुलाइए कि मैं यहीं पर हूं, तो भी बच्चा कंटिन्यू सोता रहेगा और बीच बीच में से नहीं उठेगा।
थर्ड है, कई बार बच्चों को ऐसा लगता है कि जैसे हम ना उनको खुद आदत डाल देते हैं, जैसे हम उनको झूले में सुलाने की आदत डाल देते हैं या हम उनको हाथ में ऐसे करके सुलाने की आदत डाल देते हैं, ये ये ऐसे करके सुलाने की आदत डाल देते हैं, या हम उनको लोरी सुना करके या सुला, सुलाने की आदत डाल देते हैं। तो बच्चा क्या करता है, उस चीज को ना पकड़ लेता है कि हाँ मुझे इसी चीज से नेक्स्ट टाइम भी सोना है। पहले तो आप ऐसी आदत बच्चों को डालिए जो आप उस चीज को कंटिन्यू रख सकें। ऐसी आदत से आप बच्चों को हमेशा बचपन से सुलाएंगे तो बच्चन बच्चे जो होंगे ना उसी चीज को पकड़ेंगे। अगर आप बच्चों को जैसे ऐसे वाली आदत डाल देंगे या गोद में सुलाने की आदत डाल देंगे तो बच्चा क्या करेगा, उस चीज को पकड़ लेगा और वो बोलेगा कि नेक्स्ट टाइम से मुझे ऐसे ही सोना है। तो आप क्या करिए, अगर आपको बच्चा जैसे आपका सोता है आप उसको वैसे सुलाने की कोशिश करिए, इससे भी बच्चा आराम से सोएगा और उसको पूरी नींद मिलेगी। फोर्थ है लास्ट मोस्ट इंपोर्टेंट टिप्स या ट्रिक्स आप ले लीजिए। बच्चे को जब भी आपने सुला रखा है, आप हमेशा इस चीज का ध्यान रखिए कि बच्चे को आपने जो कोई कपड़े पहना रखे हैं तो वो टाइट तो नहीं हुए हैं, बच्चे को कपड़ा पहना जो उसने उसको कंफर्टेबल हुआ है नहीं हुआ है, या बच्चे को कुछ अंदर से कुछ ईचिंग तो नहीं हो रही है, कहीं खुजली तो नहीं हो रही है, या बच्चे को आपने जिस मतलब जहां पर भी सुला रखा है वो नीचे जो उसका गद्दा है वो कंफर्ट है या नहीं है, या आपने बच्चे को जिस भी जिस भी पोजीशन में सुला रखा, अगर आपने ऐसे सुलाया है, सीधे सुलाया है, ऐसे सुलाया है, या कई बच्चे ऐसे भी सोते हैं, बैक से भी सोते हैं, ऐसे छाती के बल भी सोते हैं, तो आप ये चीज जरूर देखिए कि बच्चे का कभी जैसे हाथ तो नहीं दब रखा, कहीं पर ऐसे हाथ तो नहीं दबा है। तो अगर बच्चे को जैसे हाथ यहाँ पर दबा के ऐसे सोई रहेगा तो अचानक से वो उठेगा तो उसमें दर्द होगा, तो भी बच्चे क्या करते हैं, बीच में से उठने के चांसेस बच्चों के रहते हैं। या आप ये सब चीजें देख करके बच्चों को पूरा कंफर्टेबल या कंफर्ट दिला करके सुलाने की कोशिश करिए और बच्चों को एक अच्छी पोजीशन में सुलाइए जिससे बच्चा बार-बार या बीच-बीच में नींद टूट करके रोए नहीं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो please like share subscribe. Thank you watching for my video kids and world mommies.